ये students, we are just continuing our previous chapter. अपन ने लास्ट वीडियो में देखा था कि डब्ल्यू डी वी मेथड जो होती है उसके अकॉर्डिंग फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व किया था। अब अपन अपनी बुक के अकॉर्डिंग क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, डब्ल्यू डी वी से कैसे सॉल्व होगा या जिसको डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड बोलते हैं उससे। So question is that a firm purchase machinery for rupees one lakh including a boiler worth rupees ten thousand. एक फर्म ने क्या करी, मशीन परचेज करी कितने रुपए की, वन लाख रुपीज़ की। तो क्वेश्चन बोल रहा है, अपन स्टार्ट करते हैं। A firm purchase machinery for rupees one lakh की मशीन परचेज की including a boiler worth rupees ten thousand. बेटा ये कॉन्सेप्ट बहुत नया है, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। इसमें क्या होगा कि अपन ने एक ही असेट्स का एक पोर्शन लेट आउट सोल्ड किया है, ठीक है। तो अपन शुरू से ऐसी अकाउंटिंग करेंगे जिसके थ्रू क्या हो कि हर पूरी जो मशीन है या पूरा जो असेट्स है उसको अपन दो पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, ठीक है। तो ये आपको क्वेश्चन पढ़ के डिसाइड करना है कि कितने पोर्शन को आप क्या लिखने वाले हो, ठीक है। सो क्वेश्चन है, जैसे अपन को बोला है कि वन लाख की मशीन परचेज की, इसमें बॉयलर था टेन थाउजेंड का, तो अपन इसके दो पार्ट्स बना सकते हैं। एक बना सकते हैं नाइन्टी थाउजेंड की मशीन थी और एक टेन थाउजेंड का बॉयलर, ठीक है, ये कर सकते हैं। आगे depreciation is been charge at rate of ten percent per annum. Ten percent के अकॉर्डिंग अपन को depreciation चार्ज करना है और reducing balance method, that's it for the last four years. कितने ईयर्स तक अकाउंटिंग करनी है, four years. In the fifth year the boiler was out of order, यानी अब उनको समझ में आ गया बॉयलर आउट ऑफ ऑर्डर हो गया, so it was sold for rupees five thousand, that's it. अब उनको समझ में आ गया कि बॉयलर का एक पोर्शन अपन ने बेचा है, अपन ने दे दिया। तो अब अपन को क्या ध्यान रखना है कि हम इस तरीके से करें क्वेश्चन कि उसको दो पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दें। काफ़ी लोग वन लाख रुपीज़ को ही सीधे सीधे करते हैं तो उससे कॉम्प्लिकेशन आती है, इसलिए मैं आपको बोल देती हूँ आप असेट्स को दो पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दो। क्वेश्चन पढ़ के हमको ये नॉलेज मिल जाता है कि हम पूरा असेट्स देने वाले हैं या उसका कुछ पोर्शन देने वाले, ठीक है। तो क्वेश्चन का सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। So as you can see there, मैंने मशीनरी अकाउंट प्रिपेयर कर लिया है, आप लोग देख लीजिए। सबसे पहले मशीनरी अकाउंट बनाएंगे, date particular L F, date particular L F, ठीक है। अब इसमें डेट तो देनी रखी, तो मैंने सिर्फ आपके नॉलेज के लिए लिखा है फर्स्ट ईयर। फर्स्ट ईयर में भी मैं लिख देती हूँ that beginning, ठीक है, फर्स्ट ईयर की बिगिनिंग, और यहाँ पे मैं लिख देती हूँ फर्स्ट ईयर का एंडिंग। तो आपको समझ में नहीं क्या करना है, आप लोग मत लिखिएगा फर्स्ट ईयर की बिगिनिंग एंडिंग, ये सिर्फ आपके नॉलेज के लिए समझने के लिए। सो, सबसे पहले अपन ने क्या किया, ईयर की बिगनिंग में असेट्स को परचेस किया, तो टू कैश अकाउंट, ठीक है। कितने का परचेस किया, वन लाख। तो अपन ने दो पार्ट्स बना दिए, one is machinery, next is boiler. Machinery का फर्स्ट पार्ट है नाइन्टी थाउजेंड का, बॉयलर है टेन थाउजेंड का, दैट्स इट। बस इंटरनल सेग्रीगेशन करना है, बाकी बाहर नेट अमाउंट चलता रहेगा। नेक्स्ट, अब बाकी तो कोई ट्रांजेक्शन हुआ नहीं है, तो अपन ने क्या किया, असेट्स को डेप्रिसिएट किया। डेप्रिसिएट करा तो फॉर्मूला क्या लगता है हमारा depreciation का, W D V basis follow करनी है, तो बाय depreciation अकाउंट। अब वन लाख का सीधे सीधे टेन परसेंट कितना होता है, टेन थाउजेंड, अपन टेन थाउजेंड लगा देंगे। नेक्स्ट जो ध्यान रखने वाली चीज़ है वो ये कि मशीनरी नाइन्टी थाउजेंड की, तो अपन दोनों पे सेपरेट depreciation लगाते हैं। मशीनरी नाइन्टी थाउजेंड नहीं तो नाइन्टी थाउजेंड का टेन परसेंट कितना होगा, नाइन थाउजेंड। अब ये तो आप कैलकुलेट कर सकते हो, ये तो मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। फिर बॉयलर है टेन थाउजेंड का, तो इसका टेन परसेंट होता है one thousand, that is ultimately total nine thousand plus one thousand would gives you ten thousand, that's it.
अब आगे अपन निकालते हैं बैलेंस। बैलेंस भी अपन फ़र्स्ट ईयर की एंडिंग पे निकालेंगे तो बैलेंस कितना हो जाएगा? By balance carried down. Machinery का कितना हो जाएगा? पहले आप टोटल देख लीजिए, one lakh rupees minus ten thousand would gives you ninety thousand, यानी कुल मिला के बैलेंस कितना आ गया? Ninety thousand. बट यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या चीज़ हो जाती है, तो यहाँ पे जो ध्यान रखने वाली चीज़ है वो ये कि मशीनरी की कॉस्ट प्राइस कितनी थी? नाइन्टी थाउजेंड, इसमें से depreciation लगाया नाइन थाउजेंड, तो अल्टीमेटली बचा कितना? एटी वन थाउजेंड। ये याद रखिए, जब मशीनरी की बात करेंगे तो यहाँ पे मशीनरी और यहाँ पे भी मशीनरी। वैसे ही बॉयलर, बॉयलर कितने का था? टेन थाउजेंड का, इस पर depreciation लगाया वन थाउजेंड का। बॉयलर की बात की तो यहाँ पे बॉयलर आ गया नाइन थाउजेंड, यानी टोटल मिला के पहुँच गया ninety thousand. Hope you got it, ये चीज़ समझ में आएगी। दोनों की टोटल वन लाख से बैलेंस अपना नाइन्टी थाउजेंड आ जाता है। अब बात करते हैं सेकेंड ईयर की, तो सेकेंड ईयर की बिगनिंग में बैलेंस कॉपी कर लेते हैं, तो बैलेंस कॉपी किया तो कितना आता है? नाइन्टी थाउजेंड। इंटरनल लिखेंगे मशीन का एटी वन थाउजेंड, बॉयलर का नाइन थाउजेंड। अब सेकेंड ईयर की एंड होने पे हमने डेप्रीसिएट किया तो लिखेंगे क्या? बाय depreciation. नाइन्टी थाउजेंड का टेन परसेंट कितना होता है? नाइन थाउजेंड, तो बाहर लिख देंगे कितना? Nine thousand. इंटरनली आप लोग कर सकते हैं, चाहो तो ये टोटल करके बाहर लिखो, मैं डायरेक्ट बाहर लिख रही हूँ, आपकी जैसी इच्छा है आप वैसे कर सकते हैं। एटी वन थाउजेंड का टेन परसेंट कितना होता है? Eight thousand one hundred. Nine thousand का टेन परसेंट कितना होता है? Nine hundred. अल्टीमेटली टोटल क्या आ गया हमारे पास? Nine thousand. अब आप लोगों को सोचना है कि आप चाहो तो ये लिखो कि पूरा नाइन्टी थाउजेंड इधर की टोटल, इधर का nine thousand, balancing figure eighty one thousand, या आप डायरेक्टली बैलेंस निकालो जैसा हमने पहले फर्स्ट ईयर में किया। Eighty one thousand opening stock, opening balance था, एट थाउजेंड वन हंड्रेड का depreciation लगा, अल्टीमेटली बैलेंस कितना बचा? Seventy two thousand nine hundred. Boiler के केस में नाइन थाउजेंड वैल्यू थी, नाइन हंड्रेड depreciation लगा, eight thousand one hundred balancing figure बचा, तो टोटल कितना हो जाएगा? एटी वन थाउजेंड, और बैलेंस कितना बन जाएगा हमारे पास? नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, होप you got it, ये चीज़ समझ में आई होगी। अब नेक्स्ट ईयर बात करते हैं, यानी थर्ड ईयर के अंदर, तो as it is balance copy हो जाएगा एटी वन थाउजेंड का जो इंटरनली सेग्रीगेट है seventy two thousand nine hundred और एट थाउजेंड वन हंड्रेड, तो टोटल हो जाता है एटी वन थाउजेंड। अब आगे की बात करते हैं, depreciation वापस चालू करेंगे तो अपन ये सब कंटिन्यू फोर ईयर्स तक करने वाले हैं। ठीक है, तो फोर्थ ईयर में क्या हुआ, तो हम भी थर्ड ईयर की बात कर रहे हैं, तो मशीनरी पे depreciation लगा कितना? सेवन टू नाइन ज़ीरो और बॉयलर पे लगा एट वन ज़ीरो। ठीक है, depreciation तो पता है इन दोनों का सीधे सीधे टेन परसेंट यानी ज़ीरो को हटा दो। ठीक है, ये हो गया। बैलेंस कितना बचा तो देखिए seventy two two thousand nine hundred balance था, डेप्रीसिएट करा सेवन टू नाइन ज़ीरो से, बैलेंस बचेगा पैंसठ छः सौ दस यानी sixty five thousand six hundred ten. Next eight thousand one hundred value थी, एट हंड्रेड टेन डेप्रीसिएट हुआ, बैलेंस बचा seven two nine zero. Ultimately हो जाता है इधर का टोटल इधर का total eighty one thousand. Account हमारा क्या हो जाएगा? क्लोज हो जाएगा। अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट ईयर की, तो नेक्स्ट ईयर हम लोग क्या करने वाले हैं, एक सेकेंड, यस, तो नेक्स्ट ईयर क्या करने वाले हैं, फोर्थ ईयर की बिगनिंग है तो कुछ नहीं, जो पहले बैलेंस था कॉपी पेस्ट किया seventy two thousand nine hundred internally sixty five six ten और seven two nine zero, depreciate किया Sixty five six hundred ten, six five six one, boiler seven twenty nine, seven two nine zero total आ गया। बाय बैलेंस कैरेट डाउन आ जाएगा तो सिक्सटी फाइव सिक्स टेन में से six five six one minus किया तो five nine zero four nine, और यहाँ पे बॉयलर का हो जाता है सेवन टू नाइन जीरो में से सेवन ट्वेंटी नाइन माइनस किया तो सिक्स फाइव सिक्स वन। बेटा ये चीज़ अगर आप लोग खुद सॉल्व करते हैं मेरे साथ साथ तो बेटर होगा। जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बोल रखा है, आप लोग मेरे साथ सॉल्व कीजिए तो आपको चीज़ें समझ में आएंगी। Seventy two thousand nine hundred. अब नेक्स्ट बैलेंस कॉपी किया, sixty five thousand six hundred ten balance लिख दिया। अब दैट्स इट. अब अपन को पता पड़ा ईयर एंड पे अपन बॉयलर दे रहे हैं, क्या कर रहे हैं, बॉयलर दे रहे हैं। तो बॉयलर देने पे अपन को कैश कितना मिल रहा है, तो आप देखिए बॉयलर की वैल्यू क्या है, सिक्स फाइव सिक्स वन। कितनी है, सिक्स फाइव सिक्स वन। तो अपन ने क्या कर दिया, बॉयलर दे दिया, बॉयलर दे दिया तो सिक्स फाइव सिक्स वन का था, अल्टीमेटली कैश कितना रिसीव हो गया, फाइव थाउजेंड। और पी एंड एल कितना चार्ज हुआ, पी एंड एल में गया बैलेंसिंग फिगर लॉस। अब आप देखिए कैलकुलेशन कैसे होती है, six five six one balance है, इसके अंदर से कैश क्या कर देंगे, माइनस, माइनस कर देंगे कितने का, फाइव थाउजेंड का रिसीव हुआ। तो अल्टीमेटली हमारे पास बैलेंसिंग फिगर है वन फाइव सिक्स वन, यानी this is the value of your loss, जो आप पी एंड एल में क्या करने वाले हैं, डेबिट। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, credit by P and L account loss. ये आपको मालूम कैसे पड़ा, तो आपने डिफ्रेंसिएशन निकाला, क्या सॉरी डिफरेंस निकाला, क्या निकाला, डिफरेंस, ठीक है, one five six one, okay. अब हमको क्या पता है ईयर एंड हुआ, ये तो स्टार्टिंग में हो गया, ईयर एंड हुआ, ईयर एंड हुआ, depreciation लगाया तो five nine zero four nine का depreciation लगाया टेन परसेंट, यानी five nine zero four point sorry five nine zero four point nine, यानी ultimately five nine zero five बोल सकते हैं अपन। अब बैलेंस निकाल लेते हैं तो बैलेंस आता है हमारे पास five nine zero four nine से four five three one double four. ये सिर्फ मशीन का है, बॉयलर का तो बैलेंस अब चलेगा नहीं। और नेक्स्ट ईयर अपन इसको कंटिन्यू करके डेबिट में लिख सकते हैं, तो लिख दीजिएगा आप लोग टू बैलेंस ब्रॉट डाउन हो जाता है हमारे पास five three one double four. Hope you got it, ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। अब अपन नेक्स्ट वीडियो जो होगा उसके अंदर देखेंगे बेटा कि असेट्स को एक्सचेंज कैसे करते हैं, वो एक नया तरीका है। Thank you.